कोलकाता नाइट राइडर्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच मुकाबला खेला गया। मैच जीतने के लिए दोनों ही टीमें अपनी पूरी ताकत लगा रही थी। ड्रेसिंग रूम की गतिविधियों और माहौल का वर्णन करते हुए मैच की कहानी इस प्रकार है। सुबह से ही दोनों टीमों के खिलाड़ी ड्रेसिंग रूम में मौजूद थे। कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से कप्तान शाहरुख खान बहुत उत्साहित नजर आ रहे थे। उन्होंने अपनी टीम से कहा, आज हम जीत के लिए लड़ेंगे। हमारी टीम में काफी प्रतिभा है और हम अपनी पूरी ताकत का इस्तेमाल करेंगे। दूसरी तरफ सनराइजर्स हैदराबाद के कप्तान रणवीर सिंह भी अपने खिलाड़ियों को प्रेरित कर रहे थे। उन्होंने कहा, हमने पिछले मैच में अच्छा प्रदर्शन किया था, लेकिन आज हमें और बेहतर करना होगा। हम जीत हासिल करने के लिए कड़ी मेहनत करेंगे। खिलाड़ियों ने गर्मिंग अभ्यास शुरू कर दिया था। कोलकाता नाइट राइडर्स के तेज गेंदबाज प्रकाश राज अपनी तेज गेंदबाजी पर ध्यान केंद्रित कर रहे थे। उन्होंने कुछ गेंदें फिटनेस ट्रेनर को दिखाईं, जबकि सनराइजर्स हैदराबाद के स्पिन गेंदबाज यशवंत चाहल अपने स्पिन गेंदों पर विशेष ध्यान दे रहे थे। दोपहर को खिलाड़ियों ने अपना लंच लिया और आराम किया। इसके बाद सभी ने फिर से अपना अभ्यास शुरू कर दिया था। बल्लेबाजों ने नेट्स पर बल्लेबाजी की और गेंदबाजों ने गेंदबाजी प्रैक्टिस की। मैच से पहले दोनों टीमों के कोच ने अंतिम रणनीति पर चर्चा की। कोलकाता के कोच शाहिद कपूर ने बल्लेबाजों से शुरुआती ओवरों में सतर्क रहने को कहा। वहीं हैदराबाद के कोच राजेश खन्ना ने गेंदबाजों से शुरुआत ही में विकेट लेने पर जोर दिया। फिर समय आ गया खिलाड़ियों को मैदान पर उतरने का। सभी खिलाड़ी अपने जर्सी और किट पहनकर तैयार होने लगे। प्लेइंग इलेवन के खिलाड़ी तो काफी उत्साहित थे, जबकि बेंच पर बैठे खिलाड़ी अपनी टीम की जीत के लिए दुआ कर रहे थे। इस तरह दोनों ड्रेसिंग रूम में उत्साह और जोश का माहौल बना हुआ था। सभी खिलाड़ी जीतने के लिए पूरी तरह से तैयार थे। आइए देखते हैं कि कौन सी टीम जीतती है यह रोमांचक मुकाबला। दोनों टीमों के खिलाड़ियों के लिए मैच दिन की शुरुआत काफी व्यस्त रही। सभी खिलाड़ी सुबह से ही मैदान पर आ गए थे और अपने आप को गर्म करने लगे। वे सभी अपनी अपनी क्षमताओं पर और अधिक काम करना चाहते थे ताकि वे मैच में अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन कर सकें। कोलकाता नाइट राइडर्स की ओर से सबसे पहले कप्तान शाहरुख खान ड्रेसिंग रूम में पहुंचे। उन्होंने अपने सहयोगियों को एकत्र किया और एक छोटी बैठक की। शाहरुख ने कहा, देखो यार, आज का मैच बहुत ही महत्वपूर्ण है। हमने पिछले सीजन में अच्छा प्रदर्शन किया था, लेकिन इस बार हमें और भी बेहतर करना होगा। मैं चाहता हूं कि हम सभी अपनी पूरी ताकत लगाएं और जीत हासिल करें।
शाहरुख के बाद कोच शाहिद कपूर ने बात की। उन्होंने कहा, मुझे पूरा विश्वास है कि हमारी टीम इस मैच को जीत सकती है, लेकिन इसके लिए हमें कड़ी मेहनत करनी होगी और सभी को एक दूसरे का सम्मान करना होगा। इसके बाद शाहरुख ने अपने प्रमुख खिलाड़ियों से बात की। उन्होंने सलामी बल्लेबाज गौतम गंभीर से कहा, गौतम भाई, मुझे आपसे शानदार बल्लेबाजी की उम्मीद है। आज आपको शुरू से ही अच्छी शुरुआत करनी होगी। गौतम ने कहा, शाहरुख, मैं पूरी कोशिश करूँगा और अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करूँगा। फिर शाहरुख ने अपने स्टार गेंदबाज प्रकाश राज से बात की। उन्होंने कहा, प्रकाश, तुम पर बहुत उम्मीदें हैं। तुम्हें शुरुआत से ही गेंदबाजी में अपनी पूरी ताकत लगानी होगी। प्रकाश ने जवाब दिया, कप्तान, मैं आपको निराश नहीं करूँगा। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि हम शुरू से ही विकेट ले सकें। इसी तरह शाहरुख ने सभी महत्वपूर्ण खिलाड़ियों से बात की और उन्हें प्रेरित किया। दूसरी तरफ सनराइजर्स हैदराबाद की ओर से भी कई गतिविधियाँ चल रही थी। उनके कप्तान रणवीर सिंह भी टीम को एकत्र कर बैठक कर रहे थे। रणवीर ने अपने खिलाड़ियों से कहा, दोस्तों, आज का मैच बहुत महत्वपूर्ण है। हमें अपनी पूरी ताकत लगानी होगी और जीतना होगा। पिछले कुछ मैचों में हमारा प्रदर्शन थोड़ा निराशाजनक रहा है, लेकिन आज हम वापसी करेंगे। कोच राजेश खन्ना ने भी खिलाड़ियों को प्रेरित किया। उन्होंने कहा, मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी इस मैच में शानदार प्रदर्शन करोगे। बस थोड़ा और ध्यान केंद्रित करना होगा और एक दूसरे का साथ देना होगा। रणवीर ने अपने खिलाड़ियों में से कुछ को व्यक्तिगत रूप से भी सलाह दी। उन्होंने अपने सलामी बल्लेबाज डेविड वार्नर से कहा, डेव, मुझे आपसे बेहतरीन प्रदर्शन की उम्मीद है। आपको शुरुआत से ही रन बनाने होंगे। वार्नर ने जवाब दिया, रणवीर, मैं आपको निराश नहीं करूँगा। मैं अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करूँगा। फिर रणवीर ने अपने स्पिन गेंदबाज यशवंत चाहल से बात की। उन्होंने कहा, यशवंत, आज तुम पर बहुत कुछ निर्भर करेगा। तुम्हें मध्य ओवरों में विकेट लेने होंगे। चाहल ने जवाब दिया, कप्तान, मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा और विकेट लेने की पूरी कोशिश करूँगा। इस प्रकार दोनों ही टीमों ने अपनी रणनीतियाँ तैयार की और खिलाड़ी मैच के लिए तैयार हो गए। फिर टॉस हुआ और खेल शुरू हो गया। टॉस जीतकर कोलकाता नाइट राइडर्स ने पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। सलामी जोड़ी गौतम गंभीर और रॉबिन उथप्पा ने मैदान पर कदम रखा। गेंदबाजी की शुरुआत सनराइजर्स हैदराबाद के तेज गेंदबाज भुवनेश्वर कुमार ने की।
पहला ओवर शुरू हुआ और गंभीर ने पहली ही गेंद पर चौका लगा दिया। गेंद स्विंग हो रही थी, लेकिन वे इसके बावजूद दोनों छोर पर रन बनाते रहे। पाँच ओवर तक स्कोर बत्तीस रन था। फिर चाहल को गेंद सौंपी गई। उन्होंने अपने पहले ही ओवर में उथप्पा को पवेलियन भेज दिया। स्कोर 35 बटा एक था जब शाहरुख बल्लेबाजी करने आए। उन्होंने गंभीर के साथ अच्छी साझेदारी की और स्कोर आगे बढ़ाया, लेकिन सिडने ने गंभीर को बोल्ड कर दिया। स्कोर अड़सठ बटा दो था। फिर मनीष पांडे और शाहरुख ने मिलकर अच्छा प्रदर्शन किया। शाहरुख ने चाहल और रशीद खान को बेहद साथ सम्मान के साथ खेला। उन्होंने अपना अर्धशतक पूरा किया और टीम का स्कोर 150 से आगे ले गए। अंत में कोलकाता ने 20 ओवरों में सात विकेट पर एक सौ बासठ रन बनाए। शाहरुख ने नाबाद तिहत्तर रन की पारी खेली। अंतराल के दौरान सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाड़ियों ने रणनीति बनाई। उनका लक्ष्य एक रन बनाना था। रणवीर ने अपने खिलाड़ियों से कहा कि उन्हें शुरुआत से ही अच्छी रफ्तार से रन बनाने होंगे। जवाब में सनराइजर्स के सलामी बल्लेबाज डेविड वार्नर और जोनी बेयरस्टो ने मैदान पर उतरे। कोलकाता ने प्रकाश राज से गेंदबाजी की शुरुआत कराई। वार्नर ने शुरुआत से ही मैदान पर कब्जा कर लिया और प्रकाश को पीछे धकेलते हुए रन बनाए। छह ओवर के अंदर ही उनका स्कोर 50 हो गया था। लेकिन सुनील नरेन ने बेयरस्टो को पवेलियन भेज दिया। स्कोर चौवन बटा एक था। फिर केन विलियमसन आए और वार्नर के साथ अच्छी साझेदारी की। उन्होंने कोलकाता के गेंदबाजों पर मैदान पर कब्जा कर लिया। दोनों की साझेदारी 100 रन से आगे निकल गई। लेकिन फिर चाहल ने विलियमसन को बोल्ड कर दिया। स्कोर 122 बटा दो था। वार्नर भी अर्धशतक पूरा कर चुके थे। अब रणवीर ने मोहम्मद नबी के साथ मिलकर खेला। वे दोनों ने अच्छी गति से रन बनाए और आखिरी ओवरों में जीत तक पहुँच गए। आखिरकार सनराइजर्स हैदराबाद ने 19.2 ओवरों में तीन विकेट पर एक सौ पैंसठ रन बना लिए और मैच आसानी से जीत लिया। वार्नर नाबाद इक्यासी रन बनाकर मैन ऑफ द मैच बने। मैच के बाद दोनों टीमों के ड्रेसिंग रूम में अलग माहौल देखने को मिले। सनराइजर्स के ड्रेसिंग रूम में खुशी का माहौल था, जबकि कोलकाता के खिलाड़ी निराश नजर आ रहे थे। सनराइजर्स के कोच राजेश ने सभी खिलाड़ियों को बधाई दी और कहा, आज आप सभी ने शानदार प्रदर्शन किया। यही तरीका है जीतने का। अगर हम इसी तरह खेलते रहे तो हम बहुत आगे जा सकते हैं। रणवीर भी खुश था और उन्होंने अपने खिलाड़ियों को तारीफ की। वार्नर को मैन ऑफ द मैच मिलने पर उन्होंने कहा, बधाई डेव, आपने बहुत बढ़िया खेला। आज का मैच हम सभी के लिए याद रहेगा।
दूसरी तरफ कोलकाता नाइट राइडर्स के ड्रेसिंग रूम में निराशा छाई हुई थी। कोच शाहिद कपूर ने खिलाड़ियों को समझाया और उनका मनोबल बढ़ाया। शाहरुख ने अपने खिलाड़ियों से कहा, हाँ, हमने आज हार गए, लेकिन इससे हमें हार नहीं मानना चाहिए। हम वापसी कर सकते हैं और अगले मैच में बेहतर प्रदर्शन करेंगे। बस कुछ गलतियों से सबक लेना होगा। इस प्रकार दोनों ही टीमों के ड्रेसिंग रूम में अलग-अलग माहौल देखने को मिला। जीत और हार का हिस्सा खेल का अहम पहलू है। अब तो देखना बाकी रह गया कि कौन सी टीम आगे बढ़ती है और अगला मुकाबला जीतती है। खिलाड़ियों के साथ-साथ फैंस के लिए भी यह टूर्नामेंट काफी रोमांचक होने वाला है। आईपीएल के इस सत्र में और भी कई रोचक मुकाबले देखने को मिलेंगे।